दोस्तों हमारी इस दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जिनोंने अपने अजीबो गरीब शोक के काण ही खतरनाक जंगली जानुआ को पालतू बना लिया है जिसके बारे में हम तो कभी सोच भी नहीं सकते जैसे किसी ने बाग को ही घर में पाल लिया है तो किसी ने खतरनाक मगर मचको आज की इस इंटरस्टिंग वीडियो में मैं आपको पाच ऐसे लोगों के बारे में बताऊँगा जिनोंने खतरनाक जानवरों को अपने घरों में पाल के रखा है तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं पांचवे नमबर पर है टाइगर हम सब जानते हैं कि बाग कितना खतरनाक जानवर है लेकिन उस्टेलिया के माइकल जमिंसन को इस जानवर से इतना प्यार है कि वे इन्हें अपने साथ घर में रखते हैं वो भी एक पालतो बना कर दरसल माइकल का कहना है कि उन्हें और उनकी पतनी को बिल्यों की ये खतरनाक पर जाती बेहद आकरशित करती है इसलिए वे इस टाइगर को तब अपने घर पर लेकर आये थे जब वे सिर्फ नो महीने का था और आज वो 4 साल का हो चुका है इस बाग को हर दिन 5 किलो कच्चा मास खाने में दिया जाता है माइकल अपने पैट का काभी ध्यान रखते हैं वे उसके साथ डिनर करते हैं साथ में केलते हैं और उसके साथ स्व्यूमिंग भी करते हैं चोथे नमबर पर है एलिगेटर यू तो मगरमच भी एक बहुत खतरनाक मासा हरी जीव है लेकिन टेकसास की रहने वाली स्टर्णो ऐसा बिल्कुल भी नहीं मांगती और उन्होंने अपने घर में एक साधे छे फुट लंबा मगरमच पाल के रखा है और वह उसे अपने फैम से एक दिन एक महिला इस एलिगेटर को देखकर डर गई और उसने कोर्ट में केस दायर कर दिया लेकिन साथ महिने तक अपनी लड़ाई जारी रखने के बाद श्टर्णो उस केस को जीत गई और आज भी वै अपने एलिगेटर के साथ एक ही घर में रहती है तीसरे नमबर पर है पोलर बियर्ज यह कहानी और भी रोचक है जिसके अनुसार एक बार मार्क डुमस नाम का यह शक्स एक डोकुमेंटरी के सिलसले में आर्क्टिक रीजन में कया हुआ था जहां इसे एक छोटा सा पोलर बियर्ज अपनी मा के साथ खेलता हुआ नजर आया लेकिन मार्क ने जब ध्यान से दीखा तो उस बच्चे की मा की डैथ हो चुकी थी और वहें उसके आसपास गूम रहा था जिसके बाद मार्क डूमस ने चोटे से पोलर बियर्ज की कंडिशन को देखते हुए उसे अपने साथ लाने का फैसला किया मार्क पेशे से एक एनिमल ट्रेनर और बिहेवियर एक्सपर्ट है जिसकी बज़े से आज उस पोलर बियर्ज और उनके बीच काफी अच्छी बोंडिंग बन चुकी है और वे एक साथ काफी समय बिताते हैं वह पोलर बियर्ज आज 9 साल का हो चुका है नमबर दो पर है कोमोडो ड्रेगन दोस्तों ये चिपकली दुनिया की सबसे लंबी और वजनी चिपकली है इसका असली नाम एशन वॉटर मॉनीटर है जोकि कोमोडो ड्रेगन की ही एक पर जाती है इस चिपकली को पालने वाली इस महिला का कहना है कि वह इसे एक पुलिस प्रणीजर के घर से लेकर आई थी उसमें यह केवल 6 किलोग्राम की ही थी और अब यह 22 किलोग्राम की हो चुकी है यह मैला इस चिपकली को इतना प्यार करती है कि वह उसे गरम कपड़े तक पहना कर रखती है यह चिपकली मास मचली और खरगोश खाना सबसे ज्यादा नंबर एक पर है पैंगोलिन इस करेचर को आपने अपने बच्वन में कार्टून सीरीज पोकेमोन में जरूर देखा होगा जो कि एक बेहतरिन पोकेमोन था उसमें इसका नाम पैंगोलिन था जो की एक रिल करेचर पर बेजड करेक्ट tutti다가 यह बात सच्छे कि यह क्रेचर आ एक जंगली जानवर है और इसे एफरिका कॉंटिनेंट के देश नाइजीरिया में एक पैट की तरह पाला जाता है वह आप पैंगोलिन को बहुत से घरों में पैट की तरह देख सकते हैं दोस्तों आपके पास कौन सा पैट है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और जाने से पहले हमारे चैनल को ऐसी और भी इंट्रस्टिंग वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर दें तो मिलते हैं आप से अपनी अगली वीडियो